तो शुरुआत करते हैं you are so sweet part four की। शाओनिंग अपने कैबिन में होती है और वो गु चैन्यू और यानन के बारे में सोच रही होती है। गु चैन्यू अपनी फैमिली के साथ लंच कर रहा होता है तो फिर उसके फादर उससे पूछ रहे होते हैं कि तुम कंपनी में कब वापस आओगे। गु चैन्यू बोलता है कि मेरी अपनी कंपनी है तो फिर उसके फादर बोलते हैं कि उस कंपनी को तुम मेंशन मत करो, तुम्हें मेरी कंपनी में आना होगा, बट गु चैन्यू मना कर रहा होता है। गु चैन्यू बोल रहा होता है कि वॉइस एक्टिंग मेरा करियर है और मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि अगर मेरी आइडेंटिटी एक्सपोज हो गई तो फिर मैं वापस आ जाऊँगा। जिन याओ शीफे से मिलने के लिए ऑफिस में आई हुई होती है तो फिर वहाँ पर शीफे की सेक्रेटरी होती है। शीफे ने उस सेक्रेटरी को बोला होता है कि यहाँ पर तुम्हें जिन याओ को नहीं आने देना है। जब वो अंदर आ जाती है तो फिर सेक्रेटरी बोल रही होती है कि शीफे यहाँ पर नहीं है। फिर जिन याओ उस सेक्रेटरी के पास जाती है और उसका कार्ड ले लेती है, फिर वो वहाँ से चली जाती है। फिर थोड़ी देर बाद वो सेक्रेटरी शीफे को कॉल करती है और उसे बताती है कि जिन याओ यहाँ से चली गई है। अगले दिन गु चैन्यू स्टूडियो में होता है तो फिर वहाँ पर शाओनिंग भी होती है और रिकॉर्डिंग कर रही होती है, पर जो उसकी रिकॉर्डिंग होती है वो अच्छे से नहीं हो पा रही होती। फिर वहाँ पर यानन आती है और वो सबसे पूछ रही होती है कि शाओनिंग की परफॉर्मेंस कैसी थी, तो फिर सब बताते हैं कि उतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं थी उसकी। जो वहाँ पर टीम लीडर होती है वो गु चैन्यू और यानरान से बोलती है क्यों ना आप दोनों हमको डेमो दें आज। वो दोनों मान जाते हैं और वो दोनों रिकॉर्डिंग कर रहे होते हैं। थोड़ी देर बाद शाओनिंग वहाँ से चली जाती है तो फिर वो यानन की सेक्रेटरी के साथ होती है। शाओनिंग कॉफ़ी पी रही होती है तो फिर सेक्रेटरी बोल रही होती है कि तुम्हें अपनी कॉफ़ी की डिग्री देखनी होगी। फिर वो बताती है कि जो यानन की कॉफ़ी होती है उसका टेम्परेचर होता है 45 डिग्री सेल्सियस। शाओनिंग बोलती है इस बारे में मुझे नहीं पता है, तो फिर सेक्रेटरी बताती है कि इस बारे में पूरी कंपनी को पता है। यहाँ पर खास तरीके के केटल्स यूज़ होते हैं और जो गु चैन्यू है वो यानन का बहुत ख्याल रखता है। देर बाद गु चैन्यू और शाओनिंग घूमने के लिए जाते हैं तो फिर दोनों कॉफ़ी पी रहे होते हैं। फिर शाओनिंग गु चैन्यू से पूछ रही होती है कि यानन को कितने टेम्परेचर की कॉफ़ी पसंद है। गु चैन्यू बोलता है 45 डिग्री सेल्सियस। तो फिर शाओनिंग पूछ रही होती है कि मुझे किस टेम्परेचर की मिल्क टी पसंद है, तो फिर वो नहीं बता पाता है। इस बात पे शाओनिंग गुस्सा हो रही होती है। थोड़ी देर बाद वो दोनों घर चले जाते हैं तो फिर शाओनिंग इसी बारे में सोच रही होती है अपने घर पर भी। गु चैन्यू शिफे के साथ होता है और उससे बोल रहा होता है कि आजकल शाओनिंग बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है टेम्परेचर को लेकर। शिफे पूछता है गु चैन्यू से क्या तुम ऑफिस में यानन के क्लोज जाते हो, तो फिर वो हाँ बोलता है और कहता है कि मैं सिर्फ काम के लिए जाता हूँ। फिर वो बताता है कि इसी वजह से शाओनिंग थोड़ी सी चिड़चिड़ी हो गई है। फिर शिफे बोल रहा होता है कि अगर तुम मोबोयू ना होते और शाओनिंग तुम्हारी फ़ैन नहीं होती तो फिर मैं तुम जैसे लड़के से नहीं हारता। उतनी शिफे अपने कैबिन में होता है तो फिर वहाँ पर जिनिया आती है और उसे बताती है कि अब मैं तुम्हारी सेक्रेटरी हूँ, जो तुम्हारी पुरानी सेक्रेटरी थी उसने ये जॉब क्विट कर दी है। शिफे बोल रहा होता है कि मैं तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट ब्रेक कर सकता हूँ। तो फिर जिनिया अपना मोबाइल निकालती है और उसमें एक वीडियो होता है, तो फिर वो वीडियो शिफे को दिखा रही होती है। उस वीडियो में शिफे ने ड्रिंक कर रखी होती है और वो बुरी तरीके से डांस कर रहा होता है।
तो फिर वो बोल रही होती है कि मैं इसे अपलोड कर दूँगी। तो फिर शिफे बोलता है कि मैं तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट ब्रेक नहीं करूँगा। शिफे बोलता है कि तुम मेरी सेक्रेटरी बन सकती हो, बट तुम्हें कंपनी के रूल फॉलो करने होंगे। तो फिर वो मान जाती है। फिर शिफे बोलता है कि अगर तुमने फ्यूचर में दस या फिर उससे ज़्यादा मिस्टेक करी तो फिर तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट एंड हो जाएगा और तुम्हें कंपनी छोड़ के जाना होगा। तो फिर वो मान जाती है। गु चैन्यू शाओनिंग से बात कर रहा होता है और वो उससे बोल रहा होता है कि मैं फ्यूचर में तुमसे कुछ भी नहीं छुपाऊंगा। गु चैन्यू बताता है कि यानन की फैमिली की मौत हो गई थी बहुत पहले, इस वजह से मेरे फादर यानन को हमारे घर पर ले आए थे और वो जब से ही हमारे साथ रह रही है। वो मेरे एक फैमिली मेम्बर की तरह है और वैसे भी मैं उसे एक सिस्टर की तरह ट्रीट करता हूँ। थोड़ी देर बाद वो दोनों स्टूडियो में जाते हैं क्योंकि गु चैन्यू को मूवी का पार्ट रिकॉर्ड करना होता है। थोड़ी देर बाद वो दोनों वापस आ जाते हैं। तो फिर यान रन अपने सेक्रेटरी से पूछ रही होती है कि शाओनिंग वापस आ गई है? तो फिर वो बोलती है हाँ। फिर वो सेक्रेटरी बोलती है कि शाओनिंग ने कहा था कि वो मूवी के साथ रिकॉर्डिंग कर रही थी। उस ड्रामा के लिए लीड रोल नहीं मिला होता है। तो फिर सेक्रेटरी बोल रही होती है कि आपको ही वो करेक्टर करना चाहिए और आपसे ज़्यादा उस करेक्टर के बारे में कोई भी नहीं जानता है। इस वजह से आप और गु चैन्यू दोनों साथ में काम कर पाएंगे और ज़्यादा वक्त बिता पाएंगे। थोड़ी देर बाद वो सारे स्टूडियो में होते हैं तो फिर उन्हें लीड रोल नहीं मिल रहा होता है। तो फिर वहाँ पर यानन की सेक्रेटरी होती है और वो बोल रही होती है सबसे, क्यों ना हमें यानन को मौका देना चाहिए लीड रोल के लिए। तो फिर इस बात के लिए गु चैन्यू मान जाता है। यानन बहुत ही अच्छे तरीके से रिकॉर्डिंग करती है। तो फिर गु चैन्यू से बोल रहा होता है कि तुम्हें ये रोल करना चाहिए। शीफे घर जा रहा होता है तो फिर जिनी ऑफिस के साथ जाती है। जब वो घर पर पहुंच जाते हैं तो फिर वहाँ पर गु चैन्यू और शाओनिंग होते हैं। फिर शाओनिंग जिनियाओ के पास जाती है और वो दोनों साथ में घर जा रही होती हैं। तो फिर गु चैन्यू शिफे के साथ होता है। गु चैन्यू शिफे से बोल रहा होता है कि तुम काफ़ी सीरियस हो। तो फिर शिफे बोलता है कि मैं सीरियस नहीं हूँ, वही है जो मुझे पसंद करती है और वो मेरे लिए सीरियस है। मुझे भी अपने आप को ब्लेम करना चाहिए कि मैं इतना चार्मिंग हूँ और इतना हैंडसम हूँ, लेकिन ये मेरा फॉल्ट नहीं है कि मैं बिल्कुल एक्सीलेंट हूँ। शिफे गु चैन्यू से बोलता है कि मैं आज रात को यहाँ से शिफ्ट हो जाऊँगा और तुम ये बात शाओनिंग को मत बताना। फिर रात को शिफे वहाँ से शिफ्ट हो रहा होता है। अगले दिन वो सारे मीटिंग में होते हैं तो फिर यानन को लीडिंग एक्ट्रेस के तौर पर चुन लिया जाता है। मीटिंग खत्म होने के बाद रिकॉर्डिंग स्टार्ट होनी होती है और रिकॉर्डिंग हो रही होती है दो लोगों के साथ में, यानरान और शाओनिंग की। फिर वो दोनों साथ में रिकॉर्डिंग कर रहे होते हैं बट शाओनिंग अच्छे से नहीं कर पा रही होती। तो फिर गु चैन्यू यानन को बाहर बुलाता है और वो स्टूडियो के अंदर जाकर शाओनिंग की हेल्प कर रहा होता है। अगले दिन यानन और उसकी सेक्रेटरी तांगशुए से मिल रही होती है। तो फिर यानरान उसे पैसे दे रही होती है और जो सेक्रेटरी होती है वो बोल रही होती है मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि शाओनिंग उस रोल के लिए सुटेबल है। क्या कर सकते हैं, शाओनिंग गु चैन्यू की सेक्रेटरी है। तो फिर यानरान तांगशुए से बोल रही होती है कि मुझे तुम्हारी हेल्प चाहिए। तो फिर तांगशुए बोलती है कि मैं तुम्हारी हेल्प करूँगी। अगले दिन शिफे जिनियाओ को परेशान कर रहा होता है और वो उसे बार बार काम दे रहा होता है। गु चैन्यू यानन से बात कर रहा होता है और उसे बता रहा होता है कि मैं कुछ दिनों के लिए बाहर जा रहा हूँ, तुम्हें इस कंपनी और जो होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसका ख्याल रखना है। थोड़ी देर बाद गु चैन्यू शाओनिंग से मिलता है और वो अपनी फ़्लाइट के लिए निकल जाता है। अगले दिन वहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही होती है तो फिर वहाँ पर बहुत सारे रिपोर्टर्स आए हुए होते हैं। यानन और उसके सेक्रेटरी रिपोर्टर से मिल रहे होते हैं और वो उसे शाओनिंग के खिलाफ भड़का रहे होते हैं।
वो कॉन्फ्रेंस स्टार्ट होने वाली थी। थोड़ी देर बाद वहाँ पर तांगशुए आती है। तांगशुए वहाँ पर शाओनिंग के बारे में बुरा भला कह रही होती है उन रिपोर्टर्स को। फिर वहाँ पर शाओनिंग आती है तो फिर तांगशुए वहाँ से चली जाती है। फिर वो इंटरव्यू स्टार्ट हो रहा होता है तो फिर शाओनिंग का इंटरव्यू ले जा रहा होता है और जो रिपोर्टर होती है वो उससे अजीब तरीके के सवाल पूछ रही होती है ताकि वो उसे एम्बेरस कर सके। कॉन्फ्रेंस ख़त्म होने के बाद शाओनिंग बहुत ज़्यादा दुखी होती है तो फिर वो अपने घर चली जाती है, बट वहाँ पर जिनियाओ नहीं होती है तो फिर वो गु चैन्यू के घर में चली जाती है। थोड़ी देर बाद गु चैन्यू के घर पर एक लेडी आती है और वो गु चैन्यू की मॉम होती है तो फिर वो शाओनिंग को देख लेती हैं। शाओनिंग बताती है कि गु चैन्यू एक मीटिंग के लिए बाहर गया हुआ है। थोड़ी देर बाद गु चैन्यू की मॉम वहाँ चली जाती है। फिर वो उसके डैड से बात कर रही होती है और बता रही होती हैं कि मैं गु चैन्यू घर पर गई थी और वहाँ पर मैं गु चैन्यू की गर्लफ्रेंड से मिली। शीफे अपने घर पर होता है तो फिर वो ऑनलाइन बहुत सारे कमेंट पढ़ रहा होता है शाओनिंग के खिलाफ। फिर इस बारे में गु चैन्यू को पता चलता है तो फिर वो शीफे को कॉल करके बोल रहा होता है कि तुम्हें इस मैटर को सॉल्व करना होगा। अगले दिन शीफे ऑफिस में होता है तो फिर वो शाओनिंग से मिलकर उससे कह रहा होता है कि तुम्हें कुछ दिनों के लिए छुट्टी ले लेनी चाहिए। थोड़ी देर बाद वहाँ पर गु चैन्यू का भाई आता है और वो यानन से मिल रहा होता है तो फिर यानरन शाओनिंग के बारे में बुरा भला बोल रही होती है और वो उसके भाई को उसके खिलाफ भड़का रही होती है। रात को शाओनिंग कहीं जा रही होती है तो फिर वो देखती है कि एक जगह पर तांगशो बैठी है और वहाँ पर एक फ़ोटोग्राफर है जो कि उसकी फ़ोटोज़ ले रहा है। फिर वो फोटोग्राफर के पास जाती है और उससे पूछ रही होती है तुम क्या कर रहे हो। तो फिर तांगशो वहाँ पर ड्रिंक कर रही होती है। फिर शाओनिंग उसे अपने पास बुलाती है और वो देखते हैं कि वो उसकी फ़ोटोज़ ले रहा है तो फिर वो दोनों उससे लड़ने लग जाती हैं। फिर वो आदमी तांगशो को धक्का दे देता है तो फिर शाओनिंग उस आदमी से लड़ने लग जाती है। वहाँ पर पुलिस आती है तो फिर वो तीनों पुलिस स्टेशन जाते हैं। शाओनिंग और तांगशो एक साथ बैठी होती हैं तो फिर तांगशो बोल रही होती है तुमने सुना होगा कि मेरी वॉइस के साथ कुछ प्रॉब्लम है। तांगशो बोल रही होती है कि मैंने बहुत सालों से हार्डवर्क किया है इस फेम को पाने के लिए और मैं इसे ऐसे खोना नहीं चाहती हूँ। मैं अभी भी ड्रामा को डब कर सकती हूँ अपनी बीमारी को ठीक करते हुए। मैं ये सब नहीं खोना चाहती हूँ जो कि मेरे पास अब है। तांगशे रो रही होती है तो फिर शाओनिंग बोलती है कि मैंने तुम्हारे सारे ड्रामा सुने हैं और तुम बहुत ही अच्छी तरीके से डबिंग करती हो। गुचैन्यू वापस आ जाता है तो फिर तांगशे और शाओनिंग पुलिस स्टेशन से बाहर जा रहे होते हैं। थोड़ी देर बाद वहाँ पर गुचैन्यू आता है और वो शाओनिंग का हक कर लेता है तो फिर तांगशे वहाँ से चली जाती है। वहाँ पर वो फोटोग्राफर अभी भी होता है। शाओनिंग और गु चैन्यू की एक फ़ोटो साथ में ले लेता है। जिन याओ किसी तरीके से शीफे के नए घर का एड्रेस पता लगा लेती है तो फिर उसके घर पर जा रही होती है कुछ खाना लेकर। शीफे अपने घर पर स्क्रिप्ट पढ़ रहा होता है क्योंकि उसे शिव चांग के पार्ट की डबिंग करनी होती है। फिर वहाँ पर जिनियाओ आती है तो फिर वो शीफे के हाथ में वो स्क्रिप्ट देख लेती है और वो उसे स्क्रिप्ट मांग रही होती है। तो फिर शीफे बोल रहा होता है कि ये कॉन्ट्रैक्ट है, बट वो नहीं मान रही होती। इस बात पर गुस्सा आकर शीफे उसे धक्का देता है तो फिर जो वो खाना लाई होती है वो नीचे गिर जाता है। फिर जिन याओ वहाँ से चली जाती है। अगले दिन शीफे अपने कैबिन में होता है तो फिर वहाँ पर जिनियाओ नहीं आती है। फिर वो शाओनिंग के पास जाता है पूछने के लिए कि जिनियाओ कहाँ पर है, वो आई नहीं है। शाओनिंग जिनियाओ को कॉल करती है, उससे पूछ रही होती है कि तुम क्यों नहीं आए हो। तो फिर वो बताती है कि मैं वर्ल्ड टूर पर जा रही हूँ और मैं नहीं आऊँगी। शाओनिंग ये बात शीफे को बताती है।
गु चैन्यू यानन से बात कर रहा होता है और वो उससे कॉन्फ्रेंस के बारे में पूछ रहा होता है। वो उससे बोल रहा होता है कि तांग शुए उस दिन कैसे आई और उसे किसने बताया कि इस दिन कॉन्फ्रेंस है। यानन कुछ भी नहीं कहती है। थोड़ी देर बाद गु चैन्यू शाओनिंग को अपने पेरेंट्स से मिलाने के लिए जा रहा होता है। गु चैन्यू की मॉम और डैड उसके भाई से बात कर रहे होते हैं। जब इस बारे में उसके भाई को पता चलता है तो उसका भाई बोल रहा होता है कि शाओनिंग अच्छी लड़की नहीं है। तो फिर उसकी मॉम बोलती है ऐसा नहीं है, मैं उससे मिली हूँ और वो काफ़ी सिंपल लड़की है। थोड़ी देर बाद गु चैन्यू शाओनिंग वहाँ पर आते हैं और वो लंच कर रहे होते हैं। तो फिर जो उसके फादर होते हैं वो शाओनिंग से पूछ रहे होते हैं कि जो इंटरनेट पे स्प्रेड हो रहे हैं रूमर्स वो कैसे हुए। तो फिर गु चैन्यू बोल रहा होता है जो भी वो सारे कमेंट हैं वो सारे झूठे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। शाओनिंग बोलती है कि इस इंडस्ट्री में ऐसा होता रहता है। उनके फादर बोलते हैं कि हमारी फैमिली में पहले से एक डबर है और मैं नहीं चाहता हूँ कि एक और डबर आए। अगर तुम्हारी फैमिली में आना चाहती हो तो फिर तुम्हें रिज़ाइन करना होगा। इस बात पे गु चैन्यू गुस्सा आ रहा होता है। फिर थोड़ी देर बाद गु चैन्यू और शाओनिंग वहाँ से चले जाते हैं। अगले दिन गु चैन्यू तांगशो से मिल रहा होता है और उसे उसके कुछ फ़ोटोज़ दिखा रहा होता है और कह रहा होता है कि तुम्हें मुझे सच्चाई बतानी होगी। तो फिर तांगशो उसे बताती है कि मुझे यान ने पैसे दिए थे तुम्हारी कंपनी में आने के लिए। रात को एक कंपनी का डिनर भी होता है उस ड्रामा के लिए, बट शाओनिंग को किसी ने भी नहीं बताया होता है। शाओनिंग को किसी तरीके से पार्टी के बारे में पता चलता है। जब वो अपने कैर में जाती है तो फिर वहाँ पर उसके लिए गिफ्ट होता है। जब वो ओपन करती है तो फिर उसमें एक ड्रेस होती है और उस पर सेंटर का नाम लिखा होता है गु चैन्यू। सारे स्टाफ मेंबर्स एक रेस्टोरेंट में होते हैं और उन सबने एक टी शर्ट पहन रखी होती है जो कि उस ड्रामा को प्रमोट कर रही होती है। फिर वहाँ पर शाओनिंग पहुँचती है तो फिर वहाँ पर जितने भी स्टाफ मेंबर्स होते हैं वो उसका मजाक उड़ा रहे होते हैं। फिर वहाँ पर गु चैन्यू आता है और वो शाओनिंग को अपने साथ लेकर जाता है। फिर बाहर में होता है तो फिर वो देखता है कि वहाँ पर जिनियाओ है और वो एक लड़के के साथ में है। शाओनिंग और गु चैन्यू घर पर होते हैं तो फिर शाओनिंग उस पर गुस्सा हो रही होती है और बोल रही होती है कि तुमने मुझे ऐसी ड्रेस क्यों दी। वो ड्रेस गु चैन्यू ने नहीं दी होती है। फिर भी गु चैन्यू बोल देता है हाँ ये मैंने दी है और ये मेरी गलती है। शाओनिंग उसकी बात नहीं सुन रही होती है तो फिर शीफे अपने घर पर चला जाता है और किसी बहाने से वो शाओनिंग को अपने रूम में बुला रहा होता है। शाओनिंग वहाँ पर पहुँच जाती है तो फिर गु चैन्यू उसे अपने करीब लाता है और वो उसे किस कर लेता है।